Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। फाइनली आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने Samsung Galaxy A14 5G के फ़ोन में डिस्प्ले fingerprint लगाना चाहते हैं तो आप लोग डिस्प्ले fingerprint lock कैसे लगाएंगे। तो फाइनली वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी लॉक लगा, पासवर्ड पैटर्न लगा है उसको हटा देना है, क्योंकि हम डिस्प्ले fingerprint lock लगाने वाले हैं, इसलिए पासवर्ड वगैरह हटा देंगे। इसके बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करेंगे। ऊपर आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद आपके स्क्रीन पे बहुत से एप्लीकेशन आपके स्क्रीन पर शो होने लगते हैं। यहाँ पे देखेंगे नीचे की साइड एक एप्लीकेशन है टच लॉक स्क्रीन के नाम से एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन के द्वारा हम जो है डिस्प्ले fingerprint lock लगाने वाले हैं। 4.0 इसकी रेटिंग है, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और इसके द्वारा चलिए आप लोगों को बताते हैं कैसे आपको डिस्प्ले fingerprint lock लगाना है Samsung Galaxy A14 5G के फ़ोन में। सबसे पहले आप इसे ओपन करेंगे, अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग इसको परमिशन दे देंगे। इसके बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। स्टार्ट का ऑप्शन आप लोगों को मिलता है, आप लोगों को स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। स्टार्ट के ऑप्शन पे जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पर शो होगा। अब यहाँ पे दोस्तों बहुत से एप्लीकेशन है, आपको थोड़ा नीचे आना है, देखना है टच लॉक स्क्रीन कहाँ पे है एप्लीकेशन, आपको इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे बैक आ जाना है। जब आप इसको एक बार ऑन कर दीजिए, बैक आ जाइए। बैक आने के बाद यहाँ पे फिर से आपको स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट सर्विस का ऑप्शन मिलता है। राइट साइड में देखेंगे ये अभी ऑफ है, आपको इसको क्लिक करके ऑन कर लेना है। जब ऑन हो जाएगा तुरंत आपको वॉलपेपर दिखेगा, तो आप लोग बैक आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेट लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट इसके नीचे आप लोग देख सकते हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके स्क्रीन पे बहुत से वॉलपेपर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। नीचे की साइड जाते हैं तो यहाँ पे और वॉलपेपर आपको स्क्रीन पर देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर क्या करना है, किसी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना है, जो भी वॉलपेपर अच्छा लग रहा हो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे राइट साइड बीच में एरो है, इस पर क्लिक करके लास्ट वाले पेज पर चले आएंगे और राइट साइड ऊपर की तरफ आपको राइट का सिंबल मिलेगा कॉर्नर में, देख सकते हैं, इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पर शो होगा। अब यहाँ पे आपको जहाँ पे जो है अपना डिस्प्ले fingerprint लगाना है, पहले वहाँ पे आप लोगों को दो बार क्लिक करना होगा। हम मुझे यहाँ पे लगाना है, दो बार मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। इसके बाद आप लोगों को डन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसी स्थान पे फिर से आप लोगों को दो बार क्लिक करना है, जहाँ पे डिस्प्ले fingerprint लगाना है उसी स्थान पे फिर से डन पे क्लिक करना है। इसके बाद चार अंकों का पासवर्ड आप लोगों को यहाँ पे इंटर करने है। इसके बाद कंफर्म करने के लिए दोबारा पासवर्ड इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे डन हो जाता है। अब इस एप्लीकेशन के अंदर कुछ भी नहीं करना है। अब मैं इसको कट करता हूँ, अपने फ़ोन को लॉक करता हूँ। लॉक करने के बाद अनलॉक करता हूँ। तो हमने अपने फ़ोन के सेटिंग से लगाया है स्वाइप टू ओपन वाला लॉक, आप भी लगा सकते हैं स्वाइप टू ओपन। नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करते ही हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाना चाहिए, लेकिन यह अनलॉक नहीं होता है, बल्कि डिस्प्ले fingerprint मांगता है। तो कोई कहीं भी टच करे कितना भी बार आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे आपने दो बार क्लिक किया था आप वहाँ पर दो बार क्लिक करेंगे, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।